मंत्रिमंडल विस्तार के बाद लोक निर्माण विभाग के रूप में राज्य मंत्री की जिन्होंने शपथ ली, जिनका नाम है श्री चंद्रिका प्रसाद उपाध्याय, आज हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका R9tv में।
धन्यवाद।
सर, एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद मिला है, क्योंकि कहा जाता है कि जिस तरह से लोक निर्माण विभाग है जो देश की दशा को बदलने का काम करता है, सर क्या लगता है कि किस तरह की चुनौतियाँ सामने आएंगी और किस तरह की सर जिम्मेदारियाँ हैं?
लोक निर्माण विभाग में जो जिम्मेदारियां हैं, मुख्य रूप से रोड, पुल और भवन, तीन प्रकार के निर्माण कार्य लोक निर्माण विभाग करता है। और सड़कों का संजाल किसी भी प्रदेश के विकास के लिए बहुत आवश्यक है।
सर, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पाठशाला के बारे में क्या कहना चाहेंगे, जिसमें उन्होंने नवनियुक्त मंत्रियों को अपने यहाँ बुलाया और उनको एक शॉर्ट फिल्म भी दिखाई? सर,
ये सारे काम वो हम लोगों को मोटिवेट करने के लिए, हम लोगों को काम करने की, ईमानदारी से रहने की प्रेरणा देने के लिए ये वो निरंतर प्रेरणा देते रहते हैं। कल भी किया, अभी आगे भी है, पहले भी किया था। नए या पुराने जो भी उनके साथ उनके सहयोगी हैं, वो भारत माँ की सेवा के लिए राष्ट्र प्रेम की भावना से ओतप्रोत होकर के अधिक से अधिक जो हमारे पास समय है उसमें अधिक से अधिक काम करें, कम समय में ज़्यादा काम करें। जो ढाई साल का टाइम बचा है तो और अधिक गति बढ़ाने के लिए हम लोगों को के अंदर एक प्रेरणा उत्पन्न हो, जिससे हम लोग एक बहुत तेज़ गति से काम कर सकें। इसके लिए उन्होंने ये हम लोगों का पाठशाला चलाई, आगे भी चलाएंगे और निश्चित रूप से हम लोगों के लिए बहुत उपयोगी है।
सर, देश को भारतीय जनता पार्टी से और नागरिकों को सर आपसे बहुत सारी उम्मीदें हैं सर, r9tv के माध्यम से उनके लिए क्या कहना चाहेंगे सर?
मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार गांव, गरीब, किसान, मजदूर, झोपड़ी के इंसान सब के लिए प्रतिबद्ध है। उनके आर्थिक विकास के लिए, उनके सामाजिक विकास के लिए, उनके स्वास्थ्य, ठीक से स्वास्थ्य की देखभाल के लिए, उनको प्रत्येक शुद्ध पानी के लिए, मार्ग, अच्छे मार्ग देने के लिए, उनको प्रकाश पहुंचाने के लिए बिजली के माध्यम से सब कुछ करने के लिए प्रतिबद्ध है। और मैं समझता हूं कि जब तक हमारी सरकार का समय पूरा होगा, ये सारे काम तब तक पूरे हो चुके होंगे।
सर, बहुत बहुत शुक्रिया r9tv से बात करने के लिए सर।
धन्यवाद।
तो हमारे साथ डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद उपाध्याय थे, जो कि लोक निर्माण विभाग में राज्य मंत्री के पद पे, जिनका कहना यह है कि हमारे काम के साथ साथ योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं, और बात करें अगर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिनका सपना यह है कि देश से गरीबी को दूर करना है और इसके हालात को सुधारना है, जिससे उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश के रूप में साबित हो, और हम उनका सपना ये मिलकर ज़रूर पूरा करेंगे। संदीप खेर, कैमरा पर्सन प्रियांश के साथ r9tv Lucknow.